नमस्कार दोस्तो टेक्स पपर्दी यूटूब चैनल में आप सभी EPS 95 पैंसन धारकों का एक बार फिर से स्वागत करते हैं दोस्तो EPS 75,000 रुपे मिनिमाम पैंसन पलस जो है डिये को लेकर एक आप सभी के साथ लेटेस्ट अपडेट एक जरूरी जानकरी सेर करनी थी तो प्लीज अगर आप भी EPS 95 पैंसन धारकों के लिए वीडियो में आगे बड़े इस नए अपडेट के बार में बताओं उससे पहले अगर आप भी EPS 95 पैंसन से संबनी लगातार अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना तो चलिए दोस्तो चान लेते हैं इस नए अपडेट के बारे में दोस्तो अपडेट आपको स्क्रिन पर दिख रहा होगा अपडेट निकल क्या रहा है EPS 95 पैंसनस के जो राश्टे संगर समेती है NAC यनिकी National Agitation Committee की तरफ से एक अपडेट लगाया गया है राश्टे संगर समेती NAC करनाटक सम्मेलन 20 अक्टूबर 2021 को राश्टे संगर समेती NAC का करनाटक सम्मेलन राम मंदिर राजाजी नगर बैंगलूर में सुबह साड़े दस बज़े से दो पर एक बज़कर तीस मिनट बज़े तक आयोजित किया गया था इस बैठ़क में सभी निजी छेतर, सावरजिनिक छेतर, संग्ठित और एसंग्ठित, सेवा निर्थ, EPS 95 पैंसनरों ने भाग लिया BML, HL, ITI, KMF, KSRTC, BMTC, Pharma सेक्टर, KSDL, सहकारी बैंक और कई अन्य उद्योगों के परतिनेजों ने भाग लिया वे विबिन उद्योगों के सभी नेताओं ने सम्मलेन के दोरान अपनी बात कई और राष्टिस तरपर NAC आंदोलन का समर्थन किया कुल 1200 से अधिक सदस्यों ने सम्मलेन में भाग लिया, स्री एस नागराज उपाद्दक्स ने सम्मलेन का स्वागत किया सिरी रमाकान नरगुड मुखे सुन्वे दक्षिन भारत ने संचिप्त में NAC के इतियास वे NAC संक्थन का प्रिच्चे दिया NAC के राष्टे अधक्स कमांडर असोक रावजी ने सबा को संबोधित किया और आज की इस्थती के बारे में बताया साथ ही केंदर सासन का ध्यान आकरसित किया कि सभी EPS 95 पैंसनों को नियूंतम यानि की मिनमम पैंसन साड़े साथ हजार रुपए साथ हजार पांसो प्रस डिये उच पैंसन के लिए विकल्प और सो परसेंट चिकसा लाब प्राप्त करने में सबसे मैत्वपून है विद्वा को सो परसेंट पैंसन और पांच जार रुपए की पैंसन उन्हें परदान की जाए जो EPS 95 योजना में सामिल होने से चूप गए है इसके बाद विरेंदर सिंग राष्टे महासची ने भी एक जोड़ता दिखाने की जरूरत बताई और सबी EPS 95 पैंसनर्स को अपने परिवारों के साथ संगरस में सामिल होने का आगरे किया सिर्विपियन पार्टिल राष्टे सलाकार एनेसी ने भी संग्ठन के मेतों के बारे में बताया और जागरुकता बढ़ाने के लिए इसे संग्ठन को तैसिल सतर तक ले जानने के बारे में बताया 31 अक्टूबर 2021 से पहले अच्छी खबर सुनने की उम्मीद भी उन्होंने रखी तो यहां पर देख सकते हो उन्होंने बताया कि 31 अक्टूबर 2021 से पहले अच्छी खबर सुनने की उम्मीद भी रखी है साइध हो सकता है कि 31 अक्टूबर 2021 से पहले अच्छी खबर आजाए स सबा को संबोधित किया सिरी बी एस नर्खेडे उप कोशादक्स एनसी मुख्यले बुलड़ना भी सम्मेले में मौझूद रे सिरी केपी मंडाली ने सभी के परती धन्यवाद व्यक्त किया और यहाँ पर जो जानकारी इंग्लिस में यहाँ पर बताया है इंग्लिस और हिंदी में दोनों जानकारी सिर करी है तो चले मापको जो मिटिंग हुई है जो सम्मेलन हुए उसकी फोटो भी आपको मैं दिखा देता हूँ तो दोस्तों जो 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 यहाँ पर वीडियो के लिप दीख रही होगी राश्टे संग्र समिती एनसी करनटक सम्मेलन की यहाँ पर देख सकते हो और यहाँ पर कापी जो इंपोर्टेंट बात वो यह है कि मानिने कमांडर असोकराओ जी यहाँ पर आये थे और बताया कि EPS 95 की जो राश्टे संग्र समिती एनसी लगातार परियास कर रही है EPS 95 पैंसन बढ़ोतरी को लेकर और इसके साथ साथ जो है 31 अक्टूबर 2021 से पहले साथ हो सकता है कि जो है एक अच्छी गुड नियूज मिल सके पैंसन बढ़ोतरी को लेकर बाकी परियास जारी है EPS 95 पैंसन बढ़ोतरी को लेकर सरकार को जल से जल्द निरने लेना चाहिए आपके इसाब से जो है EPS 95 minimum pension कितनी होनी चाहिए comment box में comment करके जुरूर बताना ये एक नया update था जल्द मिलते हैं नय अपडेट के साथ जल्द